अलो दोस्तों मेरे यूटूब चैनल में आपका स्वागत है यह देखे मेरा खुब्सूरसा गार्डन आजकल बर्सात में और अच्छा हरा भरा हो चुका है और पहने पहली वीडियो में आपको दिखाया था मेरे चट में अम्रूद लगे हुए हैं यह देख सकते हैं आप त के नहीं हैं कच्छे हैं यह गुरू बैग में पपीता भी लगाया है काफे पेड़ बारिस की वज़े से बड़े हो चुके हैं और हरे भरे हो गए हैं यह इंडूर प्लांट है यह देखिया आप कितना खुष्सूरत लग रहा है और यह तुरे की बेल है तुरे की बेल लगाई है अभी इसमें छोटी छोटी तुरे ही आ रही है और यह चंपा का पेड़ है इसमें बहत अच्छे अच्छे फूल आई बही है वाइट कलर के काफी सुंगा फूलाई है यह दि मैंने गुरू बैग में लगाया है काफी बड़ा हो गया यह पेड़ और यह मधमालती है मधमालती में भी फूल आ रहे है इस सदा बहार है, इसमें इतने फूल आई है, यह रेन लिल्ली है, रेन लिल्ली में भी काफी फूल आई है, वाइट कलर की, पिंक वाला भी मेरे पास रेड लिल्ली है, यह अपराजीता का प्लांट है, यह मैंने बीज लगाया था, बीज से हुआ है, इसमें भी काफी सुन् ब्लू कलर के अब ही आई नहीं है इसमें देखिए कितने खुबसरत खुबसरत फूल आए हैं मेरे गार्डन में कि देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं गुलाब के पंखड़ी की तरह खुल रहे हैं कि बहुत सारे पेड़ लगाए है मैंने छट पे फूलों के भी और फलों के भी और सब्जी के भी छटी पे बनाया है पुरा कार्डन यह आप देख सकते हैं यह चोटी सी क्यारी बनाई है इसमें भी सब जब जब होई है यह देखिए आप हमारा गार्डन यह अनार का पेड़ है सामने यह गुड़हल का है एक कलम लगाई जी मैंने गुड़हल की इतनी बड़ी हो गई इक गुड़हल का पेड़ है इसमें यह लो कलर के काफी संदर फूल आते हैं और यह बेल वाला गुलाव है जो मैंने पुरानी बाल्टी तीस में लगाया है यह बेल वाला गुलाव देखो यह उपर तक पहुंच गया है यह तक और यह पपिते का पेड़हु कि यह वाइट वाला कनेर है कि यह कलंंब देज़ए था मैना वाइट कनेर इसमें वाईट कलर के फूल आज़िए आघने सब्सक्राइद कविद्बूर कनेर के फूल आते हैं तो यह फिंक वाला disparplement के इसमें खूल आई हैं एं अचकंद इसा और जेक है कैसा लगा आपको मेरा गार्डन अगली वीडियो में आप से फिर मिलती हूँ जब तो रही लग जाएंगी तो तो रही वाली वीडियो डालूंगी मैं तब तक के लिए बाई